नमस्कार, मैं हूं सुरभि सिंह और स्वागत है आपका हमारे चैनल next9life में। जी हां, आपको बता दें कि kareena kapoor कभी भी अपनी डिलीवरी की बात बता सकती है। जी हां, अपने बच्चे की खुशखबरी दे सकती है। आपको बता दें कि आज ही उनकी डिलीवरी की डेट है और कभी भी ये खबर आ सकती है कि kareena kapoor अपने दूसरे बच्चे को जन्म दे चुकी हैं, लेकिन अभी तक ऐसी कोई भी खबर नहीं आई है। लेकिन एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ हम आपको देने वाले हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि क्रिस्टा IVF करके एक ब्रांड है, उसकी ब्रांड एम्बेसडर बन चुकी है kareena kapoor खान। जी हाँ, ये एक fertility and pregnancy care brand है जिसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है kareena kapoor खान को। जी हाँ, आपने kareena kapoor को गुड न्यूज़ में देखा होगा। जी हाँ, ये IVF brand वहाँ पे भी आपने देखी होगी कि जिस कपल को माँ बाप बनने में दिक्कत होती है वो इस ब्रांड की मदद से माँ बाप बन सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि इसी की ब्रांड एम्बेसडर kareena kapoor को बनाया गया है और kareena kapoor ने खुद इस पर अपना बयान जारी करते हुए बताया है कि वो कितनी एक्साइटेड हैं इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनके। जी हाँ, एक सालों के लिए kareena kapoor इसकी ब्रांड एम्बेसडर हैं। वहीं आपको बता दें कि कई ब्रांड के लिए शूटिंग कर चुकी है kareena kapoor खान, कई एड फिल्म शूट कर चुकी हैं और अभी भी वो अपनी फिल्म की शूटिंग कर रही हैं। और आज ही kareena kapoor की डिलीवरी डेट है, तो ये देखना दिलचस्प होगा कि कब तक kareena kapoor अपने दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली है। आपको बता दें कि kareena kapoor ने 9 महीने तक लगातार काम किया है और फैन काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएट करते हैं इस बात को कि kareena kapoor खान इतनी ज़्यादा एक्टिव हैं। आपको बता दें कि kareena kapoor जल्द ही अपने दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली है और अब जो गुड न्यूज़ आई है कि वो IVF की ब्रांड एम्बेसडर बन चुकी है, वो भी एक साल के लिए। आप इस पर क्या कहना चाहते हैं, आप अपना रिएक्शन हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी और खबरों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। next9life से सुरभि की रिपोर्ट। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।